तो दोस्तों अभी हम लोग हैं hero के counter पर hero के अग्जिवेशन में अभी यहां पर auto इसके अंदर आपको इंजन आपको मिलने वाला है जो सब 156 इसी का इंजन मिलने वाला है फोर्स टोप लिक्विट फूल सिंगल स्प्लेंडर फ्यूल इंजेक्टेड इंजन मिलने वाला है चौद भी एच्पी की पावर 13 अनम का टॉर्क है 141 kg की आपको स्कूटर पढ़ने वाली है अब स्कूटर ना मैक्स स्कूटर कहूं या एडवेंचर स्कूटर कहूं कौन से कटेगरीम कहूं अब इसको नहीं समझ में आता क्यूंकि इसका लुक देखो थोड़ा से ना मैक्स स यहां पर समने समान श मॉड़ी सिच्टम शाम फैंग तो यहां पर ना बड़ी कमजोर रहा थ स और सी क्वालिटी है क्या कहूं ठीक है यहां पर यह ओन आफ का सिस्टम में ठीक है ऑन आफ का बटन हो गए रहा है सारा कुछ यहीं से कंट्रोल होने वाला है फिर हार इसके अंदर चाबी हो गए रहा तो नहीं है पर कि आपने आफ करके देखता हूं कि यह और चाबी गए ठीक है और इसकी बटन्स और है थोड़ी सी क्वालिटी तो डाउन है ठीक है बाकी देखिजाये तो क्वालिटी ठोड़ी सी बढ़ा चाकते हैं लेकिन क्वालिटी कम लग रही है मुझे बाकि यहां पर बटन्स काफी अच्छे हैं प्रंट में पार्ट लाइट भी है यहां पे हाइपीम लोबी में टर्ण सिगनल से हौन का बटन है बाकि ऑन ओफ मतलब आइट्री जो हता नहीं क्या इस टेकनोलोजी वो दे रखी इसके अंदर और यहां पे आपको पावर बटन मिली जाता है फ्यूल टैंक यह पर दिलेगा इससे आप यहां पे समानोरा नहीं की तो नहीं है यह दोड़ाने भगाने के लिए मौल मस्ति करने के लिए तो यहां पर समारकने का सिस्टम खतम यहां पर आप लोग पैर रकोगे फूट-पैट ठीक है यहां पर मैंटल का फूट्रेस्ट मिलता है और यह बाकी इसका एंजन के हाउजिंग है इंजन इसका कैसा दिखता है देखलो मैंने बाकी आपको इसकी डिते डिटेल्स बताई द आपको इहां पता है यहां पर टेल लाइट मिलती है यहां पर आपकी नंबर मिलती हैं यहां पर यह तो चीज कुझ मेलते हैं और यह कितर ठीक है दोनों तरफ suspension setup पीछे double मिलता है और इसका टायर है ना टायर का साइज है 140-60 ठीक है तो जो यह समझ लो कि जो आरवन फाइब में मिलता है वो इसके अंदर मिल रहा है 140 सेक्षन का टायर मिल रहा है और इसका जो साइलेंसर है इसका थोड़ा सा अपर साइड इसमें कर रखा है ताकि अगर आप पानी अगरम कभी कुदाएं ना कभी नदी नूदी में पार करें तो आपकी बाइक बाकी यहां पर इसमें आपको लिक्विट कूल साइड मिलता है कि फ्यूल क्यूल मैं भी आपको थोड़ी दर में आगे वीडियों बता दोगा तो यहां पर यह चीज वड़ी आप प्रोटेक्टेड है मेटल की जाली से ठीक है मैटल का फोट्रेस्ट है अब हम आते हैं बा बाकी लाइट मिल जाती है यहां पर यहां पर आपको मैंने पकड़ने वाला बताई दिया यहां पकड़ने के लिए बाकी यहां जूम की 3D ब्रांडिंग है एक ग्राफिक्स अच्छा सदे रखा है यहां यहां शाय इसका बैटरी कंपार्मेंट हो ऐसा कुछ लग रहा है पर भी पक्का नहीं पता फ्रेंट में आपको यहां पर ट्रेस्कॉपिक संस्ट्रेंशन रिफ्लेक्टर यह इसके अलोवे वील होने वाले हैं जैपर टायर मिलता है 120-70 का सेक्षन मिल जाता है ठीक है प्रेंट से लूक की बात की जाए तो देख रहे हो ना यहां पर बड़ा सब विंड स्किन मिल सकता है अपडेट करके और उचा कर सकते हो आप लोग ड्यूवल ड्यूवल पैनल में आपको इसमें यहां पर लाइट मिलती है ठीक है और यहां पर होंडा का हीरो का आपको इस स्टाइल में इसको इसकी जो फ्रेंट का जो मट गाड़ है ना वह सब्सक्राइब मिलता है यह होने वाली है वन सिक्स्टी जूम ठीक है अड्वेंचर स्टाइल तो कैसी लगी आपको वीडियो कमेंट करके बताना बाकी एक चीज़ और रही वह की यह ना इसके आपको अर बाकी पूरी वीडियो में आपको कोई बीचीज अगर मिसिंग लगी तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो ऐसी धेर सारी वीडियो में लाने की कोशिश करता हूं चैनल के उपर फिर हाल के लिए चलता हूं भी लोगो नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई-बाई